आप सभी दोस्तों का स्वागत है Apple Wine Part 2 में। जिन दोस्तों ने पार्ट वन नहीं देखा है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वो वहां से जाके देख सकते हैं। हमने इस वाइन के अंदर Homemade yeast का इस्तेमाल किया था, जिसे हमने एप्पल से तैयार किया था, उसी का इस्तेमाल किया था, जिससे फर्मेंटेशन चालू हो गई थी। फर्मेंटेशन के चालू होने के 24 घंटे बाद मैंने इस कंटेनर को खोल लिया था और इस अच्छे से मिक्स कर लिया था। दोबारा से इसे एयर टाइट कर दूंगा। कुछ दोस्त मुझसे पूछते हैं, आप एयर लॉक वगैरह का इस्तेमाल नहीं करते। दोस्तों, मुझे सबसे आसान तरीका लगता है kitchen wrap sheet से इसको एयर टाइट करना। ये बिल्कुल कारगर है, मैं हर तरीका अपना चुका हूँ। वाइन को फर्मेंट होते हुए पूरे पंद्रह दिन हो चुके हैं, आज सोलहवां दिन है। आज जाके फर्मेंटेशन इसकी स्लो ही है। मैं ये नहीं कह रहा कि इसके अंदर भी फर्मेंटेशन नहीं है, फर्मेंटेशन इसके अंदर स्लो चल रही है। फाइनल ग्रेविटी ले लेते हैं। फर्मेंटेशन बहुत ही धीमी थी इस वाइन में, उसका रीज़न था मेरी एक गलती। एक्चुअली जल्दबाजी के चक्कर में मैंने ईस्ट को हेल्दी नहीं बनाया, इसी वजह से फर्मेंटेशन काफ़ी स्लो रही हमारी वाइन के अंदर। माफ़ी चाहूँगा दोस्तों, मेरी जल्दबाजी में की गई गलती की वजह से आप लोगों की वाइन में भी फर्मेंटेशन काफ़ी स्लो रही होगी। एप्पल से हेल्दी ईस्ट हम किस तरीके से बना सकते हैं उसको लेके मैं एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। बीकर में वाइन का सैंपल मैं ले रहा हूँ, अब इसकी फाइनल ग्रेविटी चेक कर लेंगे। दोस्तों, अगर आप कोई भी वाइन शुरू करना चाहते हो तो उसमें किशमिश से बनी ईस्ट का इस्तेमाल कीजिए। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी। सैंपल ले लिया है, अब इसकी फाइनल ग्रेविटी चेक कर लेते हैं। मेरे पास ये ट्रिपल स्केल Hydrometer है, इसके ऊपर बियर और वाइन के स्केल बने हुए हैं। Hydrometer पाँच ग्रेविटी दिखा रहा है। अगर मेरे पास ये ट्रिपल स्केल नहीं होता तो ये दिखा रहा होता one point zero zero five. अब कैलकुलेशन कर लेते हैं कि हमारे वाइन के अंदर कितनी परसेंट अल्कोहल बनेगी। जब मैंने वाइन को शुरू किया उस टाइम पे जो ग्रेविटी आ रही थी वो 73 थी, अब पाँच आ रही है तो इसको मैंने माइनस कर दिया। माइनस करने के बाद 68 आया। अब 68 को मल्टीप्लाई कर देंगे 131.25 से और ये जो आंसर आया है 8.9 परसेंट, यानी तकरीबन 9 परसेंट अल्कोहल है हमारी वाइन के अंदर। मेरे कुछ दोस्त हैं जो कि कम पीने वाले हैं, इसलिए मैं अल्कोहल परसेंट अपनी वाइन में कम ही रखता हूँ। आप अपनी वाइन में अल्कोहल परसेंट ज़्यादा चाहते हैं तो इसमें 200-250 ग्राम शुगर और ऐड कर सकते हैं। kitchen wrap sheet लगा के मैंने कंटेनर को दोबारा से एयर टाइट कर दिया है। आगे का फर्मेंटेशन प्रोसेस चालू रहेगा और इसे मुझे डेली मिक्स करते रहना है। आज इकतालीसवां दिन है, फर्मेंटेशन बंद हुए दो तीन दिन हो गए हैं। वाइन थोड़ी सी क्लीन भी लग रही है और नीचे ये ईस्ट क्लियर नज़र आ रही है। लीटर लीटर की दो बोतलें हैं मेरे पास, जिन्हें मैंने डीप फ्रीजर में रख के सैनिटाइज़ कर लिया था। डीकेंट पाइप लिया है, ये भी सैनिटाइज है, इसे भी मैंने डीप फ्रीजर में रख के सैनिटाइज़ कर लिया था। अब ये दो बॉटल वाइन मैं डीकेंट करूँगा इस कंटेनर से। पहले भी मैं बता चुका हूँ कि वाइन बनाते वक्त हमें सफाई का बहुत ध्यान रखना चाहिए। मेरे पास जो ये बॉटल है ये भी अच्छे से स्टेरिलाइज है और ये पाइप भी, और मैंने अपने हाथों को भी सैनिटाइज़ कर लिया था। कंटेनर से वाइन बॉटल में आनी शुरू हो गई है। मैं आपको दिखा नहीं पा रहा क्योंकि मेरे दोनों ही हाथ बिजी हैं। एक बॉटल वाइन निकाल चुका हूँ, दूसरी बॉटल को भी मैं लगा देता हूँ, एक बॉटल और निकाल लूँगा मैं।
दो बोतल वाइन मैंने निकाल ली है। अब इस पाइप को बाहर निकाल के रख देता हूँ और इस कंटेनर को दोबारा से एयर टाइट कर देता हूँ। इसमें अभी भी सवा दो लीटर के आसपास वाइन बाकी है। जो ये दो बॉटल वाइन मैंने निकाली है, इसे मैं रखूँगा फ्रिज के अंदर। डीप फ्रीजर में नहीं रखना है, सिर्फ फ्रिज के अंदर रखना है। फ्रिज का टेम्परेचर चार से पाँच होना चाहिए। इसे मैं अड़तालीस घंटे के लिए रखूँगा, दो दिन के लिए। आप चाहो तो इसे एक हफ्ता रख सकते हो, उससे हमारी वाइन है वो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी और जो ईस्ट है वो नीचे बैठ जाएगी। अड़तालीस घंटे के बाद मैंने बॉटल को फ्रिज से निकाल लिया था और उसके बाद इसको एक दिन के लिए बाहर छोड़ दिया था, चौबीस घंटे के लिए और मैंने इसको बाहर रखा है। इससे देखिए हमारी जो ये वाइन है ये और भी क्लीन हो गई है और ईस्ट तली के नीचे बैठ गई है, नीचे की तरफ आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने ली है एक और बॉटल जो कि सैनिटाइज है और ये मैंने लिया है ड्रिप पाइप। इसकी मदद से मैं दूसरी बॉटल के अंदर इस वाइन को निकाल लूँगा। दोस्तों आपको फिर से मैं बता दूं, जो भी चीज़ मैं यूज़ करता हूं वाइन बनाने के लिए, उन सभी चीज़ों को मैं अच्छे से सैनिटाइज़ कर लेता हूं। इस ड्रिप पाइप के एक सिरे को मैंने बॉटल के अंदर डाल दिया, दूसरे सिरे पे मैंने रुमाल लगा के मुंह से इसे मैंने खींच लिया है। इसमें वैक्यूम बन गई और अब दूसरी बॉटल में वाइन आनी चालू हो जाएगी। बॉटल में वाइन आनी चालू हो गई है दूसरी में, आपको दिखाता हूँ मैं। ये बॉटल कम ऊंचाई वाली टेबल पे रखी है, जिस बॉटल में वाइन है उसके मुकाबले। अब मैं इस बॉटल को ज़मीन पे रख दूंगा, उससे वाइन फटाफट आनी चालू हो जाएगी इसके अंदर। बॉटल की निचली साइड ईस्ट है, हमें ऊपर ऊपर से उठाना है, तो पाइप को हमें बिल्कुल नीचे की तरफ नहीं ले जाना, थोड़ा ऊपर ही रखना है और थोड़ी सी वाइन हमें इसमें छोड़ देनी है। ऐसा नहीं करेंगे तो ये ईस्ट हमारी दूसरी बॉटल में भी आ जाएगी। दोस्तों इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई, फाइनली मैंने बॉटल में वाइन ले ली है। अब ये पीने के लिए बिल्कुल तैयार है। इसे टेस्ट करके मैं इसके टेस्ट के बारे में आपको बताता हूँ।
तो दोस्तों इंतजार की घड़ियाँ ख़त्म हो गई है। अब इसको टेस्ट करके मैं इसका टेस्ट आपसे शेयर करता हूँ। पहले से कलर इसका काफ़ी साफ क्लियर है। टेस्ट में तो वाइन ठीक ही लग रही है, अच्छी लग रही है टेस्ट में तो, लेकिन दोस्तों मैं इसके कलर से अभी संतुष्ट नहीं हूँ। इसे हफ्ता भर और रखूंगा तो ये अच्छे से क्लीन हो जाएगी। इसको ऐसे ही छोड़ दूंगा मैं हफ्ता भर, उसके बाद ये और भी क्लीन हो जाएगी अपने आप ही। दोस्तों अब तक हमने अपनी जितनी भी वाइन बनाई है बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई है। मार्केट के अंदर फाइनिंग एजेंट बहुत से हैं जिनसे हम अपनी वाइन को बहुत अच्छा कलर दे सकते हैं और इसको हम लंबे समय तक किस तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं, वे सब चीजें मैं यूज करूंगा और हमारी वाइन का कलर भी बहुत अच्छा आएगा उन चीज से। दोस्तों बने रहिए मेरे साथ, नई नई वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूंगा। जय हिंद, जय भारत।